प्रसिद्ध भजन गायब नरेंदर चंचल का गुरुवार 22 जनवरी को दिल्ली में निधन हो गया, उनकी उम्र 80 साल थी रिपोर्ट्स के मताबिक वो बीदे तीन महिने से बिमार चल रहे थे इलाज के दुरान दिली के अपोल अस्पताल में उन्होंने आखरी सांस ली तरेंदर चंचल माता के भजनों के लिए काफी मशूर थे उन्होंने बॉलिवूड के कई हिट गानों को भी अपनी आवास दी चंचल को बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का फिल्म फेर अवार्ड भी मिल चुका है उनका जन्म अमरित्सर में हुआ था उन्होंने बॉलिवूड में गायकी की शुरुवात रिशी कपूर की फिल्म बॉबी से 1973 में की थी इसके बाद बेनाम, रोटी कपड़ा और मकान और अवतार जैसी फिल्मों में उनके गाने काफी फेमस हुए इसके बाद उन्होंने भजन गायकी में काफी नाम कमाया उनका गाया तुने मुझे बुलाया शेरावालिये आज भी बहुत लोगप्रिय है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने भी उनके निधन पर शोक वेक्त किया मोदी ने ट्विटर पर लिखा लोगप्रिय भजन गायक नरेंदर चंचल जी के निधन के समाचार से अत्यंत दुख पहुचा उन्होंने भजन गायन की दुनिया में अपनी ओजपूर आवास से विशिष्ट पहचान बनाई शोक की इस घड़ी में मेरी समवेदनाय उनके परिजनों और प्रशनसकों के साथ है ओम शांती